जय जय CLC दोस्तों, my name is Tarun Mittal, chemistry JEE faculty CLC Sikar. सबसे पहले तो बेटा आज अपन ये बात करने वाले हैं कि CLC है क्या। देखिए, CLC के लिए मैं एक ही वर्ड कहना चाहूंगा, CLC एक ऐसी टीम है जिसने खुद पर वर्क किया है, इसीलिए लोगों ने उसे गूगल पर सर्च किया है। ये CLC की खासियत है। यहाँ पर हर बच्चे पे प्रॉपरली अच्छा वर्क किया जाता है, हम परिवार की तरह काम करते हैं CLC में। और CLC एक ऐसा इन्वायरमेंट है जहां बच्चा पढ़ने की कोशिश करता है, खुद से कोशिश करता है, टीचर उसको हेल्प करते हैं। CLC के अंदर ऐसा नहीं है कि only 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 JEE चल रहा है, JEE NEET बढ़िया बेहतरीन रिजल्ट के साथ आप सब लोग जानते हो CLC ने बेहतरीन काम किया है। और आज जो अपने बात कर रहे हैं उसी मेहनत का एक टेस्ट की फॉर्मेट में हमने एक सेशन स्टार्ट किया हुआ है जिसे नाम दिया है हमने मिड सेशन टेस्ट सीरीज। और मिड सेशन टेस्ट सीरीज की बात करें, हम यहाँ पर हर क्वेश्चन पर इंडिविजुअली इतना वर्क करते हैं, इतना रिसर्च करते हैं, उसके बाद उस पेपर को बनवाते हैं। और बहुत ज्यादा इसमें टीचर्स की आ, बोल सकते हो आप स्पेशलिटी जुड़ी होती है, उनका एक्सपीरियंस जुड़ा होता है। और CLC की बात करूं तो CLC केवल टॉपर्स के ऊपर ध्यान नहीं देती, CLC एक एवरेज बच्चे पर ध्यान देती है। इसीलिए CLC खास है लोगों के लिए। CLC एक ऐसा एक्सपीरियंस बन गया है जिसमें किसी का भाई या बहन बहुत पहले पढ़ के गए, वो आज भी अपने भाई या बहन किसी भी रिश्तेदार को CLC को प्रेफर करने को बोलता है। और इसी का कारण है कि यहां पर एक ट्रेडिशनल परिवार जैसा माहौल बन गया है। तो CLC की बात करूं तो CLC में NDA भी चल रहा है, है ना, और CLC की बात करूं JEE भी चल रहा है। हर टीम अलग है, हर इन्वायरमेंट, जहां का इन्वायरमेंट जैसे JEE का इन्वायरमेंट है, JEE जैसा माहौल है, एकदम कॉम्पिटिटिव है, डिफरेंट काइंड के क्वेश्चन है, क्वेश्चन बैंक भरा पड़ा है, है ना, तो बहुत अच्छा माहौल है। तो आज उसी माहौल का एक बोल सकते हैं हम थ्रू आउट पूरा का पूरा पूरा का पूरा क्वेश्चन बैंक के बैंक के थ्रू अपने रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, है ना, जिसका नाम उन्होंने क्या दिया बेटा आज, मिड सेशन टेस्ट सीरीज। चलिए पेपर का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं मिड सेशन टेस्ट सीरीज के लिए। अगर अपने बात करें मिड सेशन टेस्ट सीरीज के, इसी में पहले क्वेश्चन की, है ना, सिंगल चॉइस टाइप के क्वेश्चन थे और पहला क्वेश्चन आईयूपीएसी नेम के रिगार्डिंग है। अगर आईयूपीएसी नेम के इस क्वेश्चन की बात करें, an easy question, bond line notation था इसमें। बॉन्ड लाइन नोटेशन की बात करें तो the IUPAC name for the following compound is, इस कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम क्या होगा बेटा? सबसे पहली बात अपने को प्रायोरिटी टेबल आनी ही चाहिए ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। देखिए, जैसे आप सिलेक्शन के लिए CLC को प्रेफर करते हैं, टेस्ट सीरीज को, CLC की टेस्ट सीरीज को प्रेफर करते हैं, उसी तरह यहां पर किसी कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम लिखने के लिए भी आपको CLC की, जैसे आपने CLC को प्रायोरिटी दी, वैसे यहां फंक्शनल ग्रुप को प्रायोरिटी देनी है और नाम आसानी से लिख पाओगे। तो अगर अपने बात करें COOH की, तो COOH is main functional group, बेटा ये सी डब्ल्यू एच क्या है? मेन फंक्शनल ग्रुप है, और ये मेन फंक्शनल ग्रुप है तो नंबरिंग इधर से स्टार्ट होगी। अब एक बात बताइए, नंबरिंग इधर से स्टार्ट करते हैं तो अपने को एक नंबर यहां देना पड़ेगा इसी कार्बन को, सी डब्ल्यू एच को, तो दो नंबर कार्बन यहां जाएगा, three number, four number, five number and six number. I think समझ गए होंगे कि टू पर मिथाइल है एंड then to पर मिथाइल के बाद फाइव पर मिथाइल है, then it is two five dimethyl. There are three options. अब अपने क्या करें बेटा, टू फाइव डाई मिथाइल के बाद अपने को जो ग्रुप है उसे अपने ऑक्सो भी बोलते हैं, तो बेटा सिक्स पर ऑक्सो भी होना चाहिए एंड सिक्स पर ऑक्सो है सेकंड ऑप्शन में। अच्छा अब बताइए कार्बन चेन में कितने कार्बन थे? Six carbon, then hex and double bond कितने पर आ रहा है? थर्ड पर, तो hex three ene and C W H के लिए सफिक्स का यूज करते हैं, that is oic acid. An easy question, और ऐसा क्वेश्चन जिसमें आपने बॉन्ड लाइन नोटेशन भी सीखा है, जिसमें आपने प्रायोरिटी भी सीखी है, जिसमें आपने ये भी सीखा कि सी एच ओ को अगर मेन चेन में कंसीडर कर लिया जाए तो उसे ऑक्सो प्रीफिक्स से जाना जाता है। तो इसका आंसर आई थिंक सब लोग समझ गए, that is the second answer, है ना। एक इजी क्वेश्चन अच्छी अप्रोच के साथ। Move on to the next question. अपने अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगेन फ्रॉम आईयूपीसी नेम, ये कंपाउंड पहली बात तो बेंजीन कैटेगरी का है, है ना, और बेंजीन कैटेगरी के इस कंपाउंड की बात करें तो यहां पर अपने को मेन फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड मिल रहा है, अगेन प्रायोरिटी टेबल से यूज किया। और अगर अपने एल्डिहाइड की बात करें तो यहां पर एल्डिहाइड के अपने पास काफी सारे ऑप्शंस है, लाइक बेंजिल, बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड। तो बेटा अपने को यहां पर क्या करना पड़ेगा, अगेन नंबरिंग देनी पड़ेगी, और नंबरिंग के लिए बाकी सारे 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 सब्स्टिट्यूएंट्स, all are substituents, remaining groups are substituents. तो NO2 भी सब्स्टिट्यूएंट्स है, एमिनो भी सब्स्टिट्यूएंट है, CH2H hydroxymethyl is also an substituent. तो नंबरिंग अपने यहां से देंगे बेटा one two three four five and six. Easy question. अब एक बात बताइए, यहां पर अल्फाबेटिकल ऑर्डर को कंसीडर करते हुए अपने को नेम राइट डाउन करना है, तो आप, आप बता सकते हैं आई थिंक फाइव अमीनो, फाइव एमिनो वन एक ही ऑप्शन में है, that is third, and five amino के जस्ट बाद हाइड्रोक्सीमिथाइल भी है, नाइट्रो भी है, लेकिन अल्फाबेटिकल ऑर्डर में हाइड्रोक्सीमिथाइल पहले आता है, तो अपने को फोर हाइड्रोक्सीमिथाइल लिखना है। देन टू पर नाइट्रो है, तो ये अपना ऑप्शन हो जाएगा two nitro benzaldehyde. Third will be the correct answer. I think सब लोगों ने अच्छे से बनाया भी होगा। एक आसान और एक अच्छा क्वेश्चन नई एप्लीकेशन के साथ बेंजीनोइड कंपाउंड था। Move on to the next question. बेटा अगर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगेन बेंजीन कैटेगरी से ही है, लेकिन इस क्वेश्चन की भी एक स्पेसिफिकेशन आई थिंक समझे भी होंगे आप लोग। इस क्वेश्चन की खासियत ये है यहां पर तीन सब्स्टिट्यूएंट्स लगे, there is no functional group, functional group है ही नहीं इसमें, सब्स्टिट्यूएंट का केस है। अब सब्स्टिट्यूएंट का केस है तो लोवेस्ट लोकेशन अपनी प्रायोरिटी रहनी चाहिए, मतलब लोकेशन कम से कम नंबरिंग मिले। तो अपने देखते हैं कि यहां पर लोवेस्ट लोकेशन तो वन नंबर इधर दीजिए, टू नंबर यहां, थर्ड देन फोर्थ। तो बेटा एक बात ब-, बता सकते हैं आई थिंक आप लोग कि सर यहां पर फोर पर नाइट्रो है, टू पर क्लोरो है, वन पर मिथाइल है, लेकिन आपको ये तो पता ही है कि आप अल्फाबेटिकल ऑर्डर में नोमेनक्लेचर करते हो। अगर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में करते हो तो आई थिंक समझ गए होंगे कि टू क्लोरो प्रायोरिटी के साथ आना चाहिए, टू क्लोरो के बाद वन मिथाइल आना चाहिए, टू क्लोरो एक ही ऑप्शन में है, वन मिथाइल है, फोर नाइट्रो है, benzene, then third will be the answer. एक इजी क्वेश्चन था, अच्छी अप्रोच के साथ आपको करना भी चाहिए था। और बेटा एक चीज बता दूं, हर क्वेश्चन में अपनों ने एक नई क्वालिटी तैयार की है, नई स्पेसिफिकेशन दी है, तो हर क्वेश्चन को सिंसियरिटी के साथ बनाइए, इसको वापस से भी बनाइए। अगर आपसे कोई क्वेश्चन में मिस्टेक हुई है उसे फिर से बनाना चाहिए, तभी आप टेस्ट सीरीज देते हो। Move on to the next question. अगर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसने बोला है the IUPAC name of the popular analgesics cum antipyretic having the following structure. देखिए इस कंपाउंड की बात करें तो एंटीपायरेटिक भी है, एनाल्जेसिक भी है, मतलब टेम्परेचर को भी कम करती है और पेन को भी कम करती है। अगर अपने बात करें इस मोलेक्यूल की तो आई थिंक सब लोग समझ भी गए होंगे सर दिस इज एसिटाइल, मतलब this is acetoxy group, ethanoyl oxy also. और अगर इसकी बात करें तो ये अपने सैलिसिलिक एसिड पढ़ते हैं ना, रिमटिमान से जिसका या कोल्बे शिमिट से अपने प्रोडक्ट फॉर्मेशन करते हैं, वही प्रोडक्ट है। लेकिन अपने अभी नोमेनक्लेचर पे तो नोमेनक्लेचर की बात करने वाले हैं। तो बेटा अगर इसकी बात करूं तो ये अपने पास एसिटॉक्सी ग्रुप है, main functional group is COOH। यहां पर एक चीज और नहीं सीखने को मिली कि ये जो ग्रुप है इसको एसिटॉक्सी, इथेनॉल ऑक्सी दो नाम है, है ना। तो अब एक बात बताइए, यहां से नंबरिंग करेंगे वन एंड टू, टू पर एसिटॉक्सी या ethanoyl oxy, better is ethanoyl oxy, लेकिन ऑप्शन में मेंशन नहीं है तो two acetoxy, this is also this is also an IUPAC name, two acetoxy benzoic acid, this will be the correct answer. I think सबने बनाया होगा। इससे अपने को एक नॉलेज ये भी हुआ कि एंटीपायरेटिक ड्रग के फॉर्म में सेली इस कंपाउंड का यूज करते हैं, है ना। एंटीपायरेटिक ड्रग भी है, एनाल्जेसिक भी है, ये एग्जैक्टली सैलिसिलिक एसिड से बनाया जाता है। बोले सर सैलिसिलिक एसिड से कैसे बना, मैं एक्स्ट्रा नॉलेज दे रहा हूं ना। सैलिसिलिक एसिड से बोले कैसे बनाया जाता है, सैलिसिलिक एसिड का एसाइलेशन कराया जाता है। बोले सर सैलिसिलिक एसिड का एसाइलेशन किससे होता है, C S three C O C L से होता है, एसिटिक एनहाइड्राइड से हो सकता है, आप किसी भी तरह की रिएक्शन को बना सकते हो। मतलब हम लोग ये चाहते हैं कि आपको क्वेश्चन के साथ साथ अगर कोई पार्ट वहां पर कनेक्ट भी हो रहा है तो उसका भी नॉलेज हो, है ना। तो अब मूव करते हैं 65 नंबर क्वेश्चन पे।
बेटा again and famous compound DDT, dichloro diphenyl trichloroethane, I think सब लोग जानते भी हो। यहां पर कार्बन चेन कितने कार्बन की है बेटा? अपने पास दो कार्बन की है ना। अगर दो कार्बन की चेन है तो सबसे पहले तो अपने को यह पता होना चाहिए कि दोनों सब्स्टिट्यूएंट है, there is no functional group. तो जहां पर सब्स्टिट्यूएंट ज्यादा है वहां से नंबरिंग स्टार्ट कर दीजिए, वन टू वन पर थ्री टाइम्स ट्राइक्लोरो है, टू पर एक बड़ा सारा ग्रुप है, बल्कियर ग्रुप है, इस ग्रुप का नाम बेटा फोर क्लोरोफिनाइल होता है। और ये कितने टाइम्स है? दो टाइम में, इसलिए बीस लगाया गया है। और कितने कार्बन की चेन है? Ethane. Four will be the correct answer. Easy question था। और चाहो तो इसके साथ आप एक रिवीजन की फॉर्म में घर पर बैठकर ये भी सोच सकते हो कि सर गैमेक्सिन क्या होता है ना। I think सबने पढ़ा हुआ भी है, C six S six C L six, इसको लिंडेन भी बोलते हैं, एक स्ट्रोंगर इंसेक्टिसाइडर है, ये other information. Move on to the next question. अगर अपने बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो कंपाउंड मेंशन्ड है और उसमें आइसोमेरिज्म से पूछा गया, और अगर आइसोमेरिज्म से पूछा गया तो आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करने में थोड़ी हेजिटेशन नहीं करनी चाहिए। कई बार क्या होता है बिना स्ट्रक्चर बनाए क्वेश्चन आप गलत भी कर सकते हो, इसीलिए मैं ये प्रेफर करता हूं कि आप स्ट्रक्चर बनाओ, है ना। तो अब अगर अपने बात करें, यहां पर एक कार्बन से थ्री सी एस थ्री कनेक्टेड है और साथ में यहां पर ब्रोमीन कनेक्टेड है। नेक्स्ट मॉलिक्यूल पर आऊं तो यहां पर C S three and three times C S two है और नेक्स्टली कनेक्टेड है बेटा ब्रोमीन। अब I think आप लोग बता सकते हो कि यहां पर सर थ्री कार्बन की अपने पास चेन रहेगी, और मैं बोलूं यहां पर कितने कार्बन की चेन है? फोर। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है और डीयू भी बात करें सेम है, है ना, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी सेम है, डीयू भी सेम है, तो आप आइडिया लगा सकते हो आइसोमर्स भी है। कौन से आइसोमर्स है? तो बेटा इसको चेक करने के लिए अपने को ये बताना पड़ेगा these are the chain isomers, क्योंकि कार्बन चेन डिफरेंट है, है ना। यहां पर कितने कार्बन की चेन है? तीन। यहां पर कितने कार्बन की चेन है? चार। इसलिए इसको चेन आइसोमर्स में कंसीडर किया जाता है। अब डाउट क्या होता है कि सर ब्रोमीन की पोजीशन भी अलग है, बेटा प्रेफर किसको करते हैं अपने चेन आइसोमेरिज्म को, तो आंसर अपने पास क्या होने वाला है? चेन आइसोमेरिज्म। I think समझ गए होंगे सभी लोग और आराम से सही बना भी लिया होगा। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म का एक इजी क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम में। सिक्सटी सेवन बेटा अमोनियम साइनेट है एक कंपाउंड और यूरिया है, ये कौन से आइसोमर्स होंगे? I think सब लोग देखकर बता सकते हो। Cyanate is a functional group and amide is also a functional group, both are different functional group, तो आंसर क्या होने वाला है? फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म। आसान क्वेश्चन था, सेकंड आंसर है।
ठीक है बेटा, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और आई थिंक देखो क्वेश्चन के साथ साथ मैं ये बोल रहा हूं आपको एनसीईआरटी को भी पढ़ना चाहिए, क्योंकि CLC में हमेशा बच्चों को ये बोला जाता है, कन्वे किया जाता है, उल्टा क्वेश्चन भी हम प्रैक्टिस करवाते हैं क्लासरूम के अंदर कि क्योंकि आजकल पेपर एनसीईआरटी बेस्ड आने लग गया, तो अपने अगर एनसीईआरटी को अच्छे से फॉलो कर लेते हैं तो अपना मोस्ट ऑफ पार्ट क्या होता है, रिपीट भी हो जाता है, रिवाइज भी हो जाता है, और अपन अच्छे से उसको बहुत अच्छे से बना लेंगे, है ना। इसीलिए मेरे अकॉर्डिंग आपको एनसीईआरटी तो साथ साथ पढ़ते रहना चाहिए, और हम लोग इसीलिए एनसीईआरटी को फॉलो भी करते हैं, क्योंकि JEE आजकल बेसिकली एनसीईआरटी बेस्ड थोड़ा थोड़ा पेपर रखने लग गया अच्छा खासा ना, तो इसीलिए JEE में भी हम एनसीईआरटी फॉलो करने लगे अच्छे से। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, 68, which of the following pair of compound are not functional isomers? कौन से कंपाउंड है जो फंक्शनल आइसोमर्स ही नहीं है? बेटा फंक्शनल आइसोमर्स में फंक्शनल ग्रुप क्या होना चाहिए, अलग अलग, लेकिन molecular formula should be same, DU should be same. ये अपनी पहली प्राइमरी कंडीशन है, अपन ने आइसोमेरिज्म में बहुत क्वेश्चन किए इसके रिगार्डिंग। तो अब एक बात देखिए, ग्लूकोज फ्रक्टोज आई थिंक सब लोग जानते हो, एल्डिहाइड कीटोन, तो ये तो फंक्शनल आइसोमर्स है। ये बोल रहा है कि फंक्शनल आइसोमर्स ना हो, ये साइनाइड है या आइसोसाइनाइड है, ये भी क्या है, functional isomer. 2 pentanone 3 pentanone ketone है भाई, दोनों ही क्या है, कीटोन। अगर दोनों ही कीटोन हो तो बेटा आप बता सकते हो कि यहां तो पोजीशन चेंज की है, ये कौन से आइसोमर्स हो गए, पोजिशनल आइसोमर। तो अपना आंसर क्या रहने वाला है, थर्ड। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें ये पूछा गया है कि which of the following molecule does not show tautomerism, इनमें से कौन सा मॉलिक्यूल है वो टोटोमेरिज्म शो नहीं करने वाला। आई थिंक मेरे अकॉर्डिंग टोटोमेरिज्म JEE के लिए एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, और इस टोटोमेरिज्म की बात करें तो यहां पर बेटा सबसे पहले ऑप्शन में इनोल बनाकर आपको मेंशन किया गया है। यहां पर जो बनाया गया वो आपके लिए क्या बनाया गया है, इनोल। तो बेटा अगर अपने इनोल की बात करें तो यहां पर जो इनोल बनाया गया है इसका मतलब यहां पर कीटोफॉर्म तो बन ही सकती है। बोले सर कैसे? अपन एक इजी मेथड यूज करें, C six H five then C H double bond C H और यहां पर ओ एच। इस कंपाउंड का अपने को टोटोमर बनाना है ना, तो अपन क्या करते हैं, आई थिंक आप लोग जानते हो भी रेजोनेंस के थ्रू इस प्रोटिक हाइड्रोजन को रिलीज करा दीजिए, और प्रोटिक हाइड्रोजन को रिलीज कराने के बाद ऊपर क्या आएगा, माइनस चार्ज, और माइनस चार्ज आएगा तो इसको बैक फ्लिप कर दीजिए इस तरह से, और बैक फ्लिप करेंगे तो माइनस इधर आ जाएगा। तो आई थिंक सब लोगों ने बनाया भी होगा sir, C six H five C H two and C H double bond O, this will be aldehyde form. तो कीटोइनोल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है। सेकंड ऑप्शन पर मूव करते हैं तो बेटा ये एक sp2 कार्बन है, और sp2 carbon पर जो हाइड्रोजन है वो टोटोमेरिज्म में जनरली पार्टिसिपेट नहीं करता, है ना। और ये तो फेमस कंपाउंड है बेंजोक्विनोन, फिनोल के ऑक्सीडेशन से भी यही बनता है ना, पिंक कलर का कंपाउंड होता है। तो ये कंपाउंड तो अपने को टोटोमेरिज्म शो नहीं करके देगा, आंसर तो आगे है। लेकिन आगे भी क्वेश्चन, जितने भी ऑप्शन है उस पर भी अपने देखते हैं कि क्या वहां टोटोमेरिज्म हो रही है। Yes, there is sp3 carbon and tautomerism take places from both sides. There are two sides of CO group. So, and अपन यहां भी आराम से बोल सकते हैं कि tautomerism take places due to sp3 carbon where hydrogen is also present. Move on to the next question. हाँ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है positive and negative forms of optically active compound are different in, वो किसमें डिफरेंट होगी? अच्छा एक बात तो, these are the enantiomers, mirror image, non superimposable mirror image. It means इनकी सारी प्रॉपर्टीज सेम होती है, तभी तो इनको डिस्टिंग्विश करना हार्ड है, है ना, इसको डिस्टिंग्विश करना हार्ड है, तभी अपन इसके लिए स्पेसिफिक टेक्निक यूज करते हैं, लाइक रिजोल्यूशन वगैरह, है ना, आप लोग सब लोग जानते हो। तो अब यहां पर अगर मैं आंसर की बात करूं तो सब लोग आसानी से बता सकते हो वो किसमें डिफरेंट होते हैं, स्पेसिफिक रोटेशन में। रोटेशन उनका डिफरेंट होता है, एक प्लस घुमाएगा राइट प्लेन पोलराइज लाइट को, तो एक क्या किसमें रोटेट करेगा, नेगेटिव पार्ट में। तो एक आसान क्वेश्चन था। अच्छी बात यह थी कि ये अपने को इनेंशियोमर्स को रिकॉल करने के लिए बोल रहे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ भाई, अगर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन में, हाँ भाई, अगर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में मेंशन है कि ये जो कंपाउंड है वो कौन सी आइसोमेरिज्म शो करता है। देखिए इस क्वेश्चन को अपने थोड़ा फ्रिक्वेंटली अगर करेंगे तो कई बार गड़बड़ कर जाएंगे। कारण क्या है, यहां पर आप जैसे डबल बॉन्ड देखते हो ना, आपके दिमाग में जीआई आता है, लेकिन आपको ये सोचना चाहिए कि यहां पर क्या sp2 carbon पर सेम ग्रुप नहीं है, ये दोनों ग्रुप तो क्या आ गए बेटा सेम, और सेम ग्रुप में जीआई कभी भी शो नहीं होती, तो ये जीआई शो नहीं कर सकता इस डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में, बट ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में शो कर सकता है because it is an chiral carbon, और कायरल कार्बन होने के कारण ही यहां पर कौन सी आइसोमेरिज्म शो होने वाली है बेटा, ऑप्टिकल। आई थिंक आपने आराम से बना लिया होगा। एक इजी क्वेश्चन था लेकिन अच्छा क्वेश्चन था। जल्दबाजी में जो अच्छे क्वेश्चन है, मतलब एकदम इजी क्वेश्चन है, वो भी गलत हो जाते हैं, तो थोड़ा सा टाइम अच्छे से देकर क्वेश्चन को पढ़िए ताकि गलती ना हो।
हाँ भाई, which of the following compound produces an optically inactive compound on hydrogenation? मैंने बोला था ना हम वैरायटी ऑफ क्वेश्चन को करने वाले हैं ताकि सारा रिवीजन हमारा फ्रिक्वेंटली एकदम अच्छे से हो। CLC की खासियत ये है कि CLC हर टॉपिक पर अच्छे से परफेक्टली ध्यान देती है। और देखो दोस्तों, एक बात कहना चाहूंगा कि जो लोग मेहनत करते हैं ना वो हमेशा सक्सेस होते हैं, सक्सेस को गेन करते हैं, हमेशा सक्सेस गेन करते हैं। मतलब आप एक बात सोचिए, अगर आप हार्ड वर्क करेंगे डेफिनेटली आप सिलेक्ट होंगे। CLC में एक अच्छी खासियत ये भी है कि यहाँ पर कैंप लगाए जाते हैं जिसमें बच्चे इंडिविजुअल सेल्फ स्टडी करते हैं, तो सेल्फ स्टडी को प्रॉपरली अच्छे से टाइम दिया जाता है, जो CLC की बहुत बहुत अच्छी खासियत। बच्चे कैंप के लिए ऐसा रहता है बच्चों को भी कि सर कैंप जाना है, मेरे को एक पढ़ना है, एक अपना शेड्यूल रखना है। तो इसी कारण से CLC खास बनती है, दूसरों से अलग बनती है। और यहां पर सबसे अच्छी बात, इवनिंग टाइम में रूटीन में बच्चों को थोड़ा सा मोटिवेशन देने के लिए असेंबली लगाई जाती है, जिस असेंबली में हनुमान चालीसा का पाठ भी होता है, टीचर डिफरेंट टाइप के मोटिवेशन या पढ़ा पढ़ने के तरीके के बारे में बताता है। हर टाइम टीचर, टीचर ये बोलता है कि हर एक्टिविटी में इन्वॉल्व भी हो, पढ़ो भी, मस्त रहो, कोई अपने को, कोई भी अपने को स्ट्रेस नहीं लेना, स्ट्रेस फ्री लाइफ जीनी है ना। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगर अपने बात करें कि ये कंपाउंड, ये, ये जो क्वेश्चन है वो हाइड्रोजनेशन के रिगार्डिंग है, मतलब हाइड्रोजन जोड़ दो ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड हो जाए, ठीक है। इधर हाइड्रोजन अगर अपने कनेक्ट करते हैं तो बेटा कनेक्ट तो कर दिया, इस साइड में वन टू थ्री, अपन अपने पास कितने कार्बन आ रहे हैं, थ्री, और इस साइड में कितने कार्बन आ रहे हैं, टू, तो ये तो कायरल हो गया, ऑप्टिकली एक्टिव हो गया, ये अपना आंसर नहीं रहने वाला। अच्छा अभी कार्बन चेक करिए, वन टू थ्री, इधर भी वन टू थ्री, लेकिन यहां पर ब्रांचिंग आ रही है, यहां पर ब्रांचिंग नहीं है। अगर हाइड्रोजन गैस जोड़ भी देते हो तो यहां पर फिर भी कायरलिटी रहेगी। अगर अपने बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, तो नेक्स्ट ऑप्शन में भी देखिए कार्बन कितना है, वन टू थ्री फोर, यहां पर कितना है, थ्री कार्बन, तो कायरलिटी रहेगी, ऑप्टिकली एक्टिव रहेगा। लेकिन अगर इस ऑप्शन की बात करें, अगर यहां पर मैं हाइड्रोजन गैस को कनेक्ट करता हूं तो बेटा जो कंपाउंड बनेगा वो कुछ इस तरह का बनेगा, और इधर भी एक बीच में एक कार्बन है, इस कार्बन की बात करें, इस कार्बन की बात करें अपने बेसिकली, तो यहां पर इस कार्बन पर दो ग्रुप लगे हुए हैं, एक एच है एक यहां पर अपने पास क्या रहने वाला है, एच, और एक क्या रहने वाला है, एम ई। तो यहां पर ये कार्बन कायरल नहीं रहा क्योंकि दोनों साइड में सिमिलर ग्रुप है, इसीलिए कंपाउंड क्या होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव। तो ये अपना फोर्थ आंसर रहेगा। Move on to the next question. Next question की बात है, which of the following are non superimposable mirror image. मतलब मिरर इमेज तो होने चाहिए लेकिन एक दूसरे पर नॉन सुपर इम्पोजेबल होने चाहिए। ऐसे कंपाउंड को अपन क्या बोलते हैं, इनएंशियोमर्स। अच्छा, अगर अपने इनएंशियोमर्स की बात करें तो इसमें से इनएंशियोमर सेलेक्ट करना था आपको, यहां पर आरएस फाइंड आउट करनी चाहिए थी। आरएस फाइंड करने से अपने आप, आप इजीली आंसर निकाल सकते हैं। तो चलो देखिए अपने आरएस से करते हैं क्वेश्चन को। अगर अपने यहां पर नंबरिंग दे तो this is 1, this is 2, this is 3 and this is 4, और ये अपने पास एस रहेगा। आई थिंक सब लोगों ने आसानी से कर भी लिया होगा ना। This is 1 and this is 2 and this is 3, 1 2 3 R रहेगा, है ना। तो आपको एक चीज और साथ में सोचकर चलनी है कि आईयूपीसी में यहां पर नंबरिंग क्या रहने वाली है। अगर मैं यहां की बात करूं, C W H is 1 according to the priority table, तो यहां पर अपने पास 2 पर आर रहेगा एंड 3 पर S. This is the orientation in first compound. Move on to the second one. Bromine is first, second is this one, third is this one. 1 2 3 and this is R. Move on to the next one, bromine, and this one is third, this one is fourth, and 1 2 3 R हो जाएगा ये भी। तो ये एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है क्योंकि मिरर इमेज में आर से कंपाउंड का एस में बदलना कंपलसरी है। Move on to the next one. This is bromine and this is second, this is third. Clockwise रहा है, स्टैंडर्ड केस है नहीं, इसका मतलब यहां पर ओरिएंटेशन कैसा रहने वाला है, S. Move on to the second one, bromine, third one and fourth one. तो अगर अपन चले तो ये इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज रहेगा, स्टैंडर्ड केस है नहीं, तो यहां पर क्या हो जाएगा, आर। कितने पर आर कितने पर एस, ये भी चेक करना पड़ा। तो एक बात बताइए, आई थिंक सब लोग समझ गए होंगे C W H is main functional group, तो 2 पर एस एंड 3 पर आर। इस कंपाउंड में चेक करते हैं अगेन, इसमें भी नेमिंग देते हैं, है ना। अब एक बात बताइए, नंबरिंग देंगे तो यहां पर 2 पर भी आर, 3 पर भी आर, तो आई थिंक अपना आंसर आ चुका है, क्योंकि 2 पर आर 3 पर एस, क्या दोनों तरफ चेंज हो गया? 2 पर एस 3 पर आर, यस डेफिनेटली चेंज हो गया। इसीलिए जो आंसर रहने वाले हैं 1 and 3, it means the first option is correct, अपने को आगे करने की जरूरत ही नहीं है ना। तो सिंगल चॉइस क्वेश्चन था, आंसर बना लिया होगा सबने, एक आसान और अच्छा क्वेश्चन था बेटा। अगर अपने बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, ये बोल रहा है कि which of the following pair of compound are enantiomer. अब इसने पेयर बना के दिए इस बार क्वेश्चन में, और पेयर बना के दिए हैं तो अपने सीधे मिरर इमेज से चेक कर सकते हैं आसानी से, आमने सामने कंपाउंड है, आरएस वाला मेथड भी यूज कर सकते हैं आप, जो आपको अच्छा मेथड लगे वो आप यूज कर सकते हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको। तो अब एक बात बताइए, मिरर इमेज होना चाहिए, इनेंशियोमर होना चाहिए। अच्छा एक बात बताइए, क्या first compound mirror image possible है? नेवर, मिरर इमेज पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि OH की मिरर इमेज H थोड़ा होगी। Move on to the second question. Yes, OH की मिरर इमेज OH, H की मिरर इमेज H, और यहां पर H, यहां पर OH। Yes, this is the mirror image. Yes, definitely second will be the answer. ये भी आंसर नहीं हो सकता, आई थिंक आप समझ गए होंगे, क्योंकि OH की मिरर इमेज यहां पर डाउन साइड में H नहीं हो सकती। और अगर इसकी बात करें तो ये भी मिरर इमेज नहीं है, तो अपना आंसर क्या रहने वाला है बेटा? Second will be the correct answer. आसानी से बना सकते थे। मूव करते हैं 76 क्वेश्चन पर। ये पूछ रहा है कि फिशर प्रोजेक्शन में डी ग्लिसरल्डिहाइड कौन सा है? बेटा फिशर प्रोजेक्शन है ना, vertical line horizontal line method से रिप्रेजेंट करते हैं, तो vertical line horizontal line mentioned है। और स्टैंडर्ड केस अपने को ये बताता है कि aldehyde should be at the top of the Fischer projection. Yes, aldehyde top पर है, यहां पर भी है, यहां पर भी है। And carbon should, chain should be present at vertical side. It means vertical side तो ये है, ये कार्बन चेन है। Yes, definitely it is the standard case, there is no requirement to change the orientation और प्रोजेक्शन। तो अगर अपने बात करें फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला की, उसने डी ग्लिसरल्डिहाइड पूछा था। अगर OH ऐसी कंडीशन में राइट हैंड डायरेक्शन में हो तो उसे अपने डी ग्लिसरल्डिहाइड बोलते हैं, इसलिए आंसर क्या रहने वाला है बेटा? थर्ड। चलिए move on to the next question 77। ये पूछ रहा है कि थ्रीओ आइसोमर क्या होते हैं। आई थिंक आप लोग जानते हो कि चार कार्बन हो तो दो टाइप की कंडीशंस बनती है, एक तो थ्रीओ की और एक एरिथ्रो की। जब दो कायरल कार्बन पर, दो कायरल कार्बन पर अगर सेम टाइप के ग्रुप सेम साइड में हो तो एरिथ्रो बोलते हैं। अगर दो सेम टाइप के वो ही ग्रुप अपोजिट साइड में हो, अपोजिट साइड 180 पर हो मतलब, तो ऐसी कंडीशन में उस फॉर्म को अपने थ्रीओ बोलते हैं। और ये क्लास में इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन अपने प्रैक्टिस में लिए हुए। अगर अपने बात करें दोनों सेम ग्रुप सेम साइड में, it means this is erythroform, opposite side में है, this means it is threo form, same side में है, इट मींस एरिथ्रोफॉर्म। और अपन से पूछा था थ्रियोफॉर्म कौन सी होगी, तो आई थिंक सेकंड एक आ, आसान सा आंसर था, कंसेप्ट को रिपीट भी करा, थोड़ा सा अच्छा लगा, इसीलिए क्वेश्चन पेपर में दिया गया है ना। Move on to the second question, 78 question.
हाँ भाई, 78 क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि आरएस कॉन्फ़िगरेशन क्या है। ठीक है, आरएस कॉन्फ़िगरेशन का क्वेश्चन है, तो यहां पर आर आइसोमर आपसे पूछा गया था। ठीक है, अगर मैं यहां पर आर आइसोमर की बात करूं तो बेटा यहां पर अपन ट्राई करते हैं ऑप्शंस को। तो यहां पर एक नंबर पर दिस वन, टू नंबर पर एल्डिहाइड ग्रुप एंड थ्री नंबर पर अल्कोहल रहेगा और फोर नंबर पर H. Rotate arrow from 1 से 2, 2 से 3, direction anti clockwise, it means this one is R. Okay, move करते हैं सेकंड पर, OH 1 then 2 then 3, ये भी आर ही रहने वाला है। मूव करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पर, OH इथाइल मिथाइल, ये अपने पास S रहेगा, 1 2 एंड 3। आरएस निकालना अपने क्लास में काफी सारे क्वेश्चन किए है ना, तो 1 2 3 एंटी क्लॉकवाइज एस और एस ही रहेगा। तो अपन अपने पास दो आंसर बेटा एस प्रोजेक्शन में रहे और दो आर में रहे हैं, और इसने जो आंसर पूछा था वो यही पूछा था कि आर कॉन्फ़िगरेशन कौन से रहने वाले हैं। तो बेटा आर कॉन्फ़िगरेशन के लिए अपना जो फर्स्ट ऑप्शन है वो Best है। आसान क्वेश्चन था, आरएस को पहचानना था, एक प्रैक्टिस के लाइक क्वेश्चन था, है ना। तो अपने मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको साइक्लोहेक्सेन का एक कन्फर्मर मेंशन है। हालांकि कन्फर्मर के देखिए क्वेश्चन बात करूं JEE में आते रहते हैं, और साइक्लोहेक्सेन का जो मोस्ट स्टेबल कन्फर्मर अपन लोग जानते हैं कि चेयर फॉर्म होता है। और चेयर फॉर्म की बात करें तो चेयर फॉर्म में फ्लिपिंग भी पाई जाती है, and all of you know that in flipping axial becomes equatorial and equatorial becomes axial. This is a flipping process. I think all of you know. Which of the following structure will be produced if a ring flip? और क्वेश्चन भी फ्लिप का है। तो axial becomes equatorial, equatorial becomes axial. What is this one? This is equatorial. What is this one? Equatorial. This one is axial. अगर अपने इस फ्लेंज की बात करें, this is the flange. अगर इस फ्लेंज को मैं डाउन साइड लेकर जाता हूं तभी फ्लिप होगा ना चेयर फॉर्म। तो अगर इस फ्लेंज को नीचे लेकर जाता हूं तो फ्लेंज इसमें डाउन साइड है। Yes, this one is and this one is. First जो मिथाइल ग्रुप है it should be on axial position because during flipping axial equatorial becomes axial. तो आई थिंक सेकंड में ये एक्सियल है, यहां पर ये इक्वेटोरियल है, तो ये आंसर गया और फर्स्ट एंड फोर्थ थे नहीं, तो आंसर क्या रहेगा सेकंड। फिर भी चेक करते हैं, equatorial becomes axial, yes this one is axial, axial become equatorial, yes this was equatorial. तो आसान और अच्छा क्वेश्चन।
मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ भाई, which of the following compound will not show geometrical isomerism across the pi bond? Pi bond के अक्रॉस है ना जीआई शो वहां पर नहीं होनी चाहिए। I think बहुत अच्छे क्वेश्चन की कैटेगरी में ये क्वेश्चन है, क्योंकि आरएस भी लग रहा है, जीआई भी लग रहा है, दोनों कंसेप्ट आ रहे हैं। और यहां पर अगर अपन बात करें तो बेटा जब दोनों ही वेज पर है, ये वाले ग्रुप है ना, यहां पर दोनों ही वेज पर है, इनका अपने ओरिएंटेशन निकालेंगे कायरल कार्बन के अकॉर्डिंग, है ना। तो एक बात बताइए, यहां पर जो ओरिएंटेशन आने वाला है वो सिमिलर आना है इधर और इधर। अगर अपन बात करें ये वेज है तो यहां पर ही डैश भी रहा होगा, ये वेज है तो यहां पर भी क्या रहा होगा, डैश। तो अगर मैं इन मॉलिक्यूल पे आरएस निकालता हूं तो यहां पर सिमिलर आएगा, जैसे R R S S same आएगा। यहां पर भी अपने पास क्या रहने वाला है, सेम, आप आरएस निकाल सकते हो, आप अब इसमें परफेक्ट हो, सिमिलर रहने वाला है। ओके, अगर मैं इधर भी बात करूं तो मतलब थर्ड एंड फोर्थ ऑप्शन की बात कर ली, यहां पर जो भी ओरिएंटेशन है वो सेम रहेगा, और सेम रहेगा तो डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में, सेम रहेगा तो डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में ये जीआई शो नहीं कर सकता बेटा। अगर सेम रहने वाला है तो डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में ये जीआई शो नहीं कर सकता। बात आती है इधर की, इधर ये डबल बॉन्ड जीआई शो कर सकता है। बोले कैसे सर, यहां पर आरएस प्रोड्यूस हो रहा है। बोले कैसे सर, देख लेते हैं, इस ऑप्शन को चेक करते हैं ना। तो यहां पर डैश पर क्या रहा होगा, एक ग्रुप हाइड्रोजन एटम। अगर यहां पर वन नंबर की बात करें तो it should be chlorine, second number this one double bond, third number this one and fourth number hydrogen. One two three, ये ओरिएंटेशन रहने वाला है आर। अब एक बात बताइए, इधर वेज पर क्या रहा होगा, हाइड्रोजन। आप वही नंबरिंग दे सकते हैं, this one one and two and this one is three and this one is four, this one will be also R. तो बेटा यहां पर ओरिएंटेशन दोनों क्या है, आर। ऐसे यहां पर दोनों ओरिएंटेशन निकालोगे तो आपके पास क्या रहने वाला है, एस। तो बेटा एक बात बताओ, डबल बॉन्ड वाले कार्बन पर सिमिलर ग्रुप आ गए, अगर सिमिलर ग्रुप आ जाए डबल बॉन्ड वाले कार्बन पर तो वो डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में जीआई शो नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो यहां पर जो आंसर रहने वाला है वो सेकंड रहने वाला है। इसी तरह इधर भी अपने आर एस चेक कर सकते हैं, और यहां पर आर एस चेक करेंगे तो अपने को पता चल जाएगा कि ये भी कंपाउंड है वो जीआई शो नहीं करने वाला डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में, रिंग के रिस्पेक्ट में definitely it will show GI. तो second will be the correct answer. चलिए भाई, ये अपना सेक्शन ए है वो सेक्शन कंप्लीट किया आप लोगों ने। अब मूव करते हैं इंटीजर टाइप के क्वेश्चन में और शुरुआत करते हैं इंटीजर का 81 नंबर क्वेश्चन।
अगर अपने बात करें, इसमें पूछा गया था number of chain isomers of C five S twelve. देखिए डीयू का आई थिंक सीधा क्वेश्चन देना मेरे, मुझे अच्छा नहीं लगा। अगर अपने बात करें डीयू की प्रॉपर्टीज क्या है, वो आइसोमेरिज्म में है और हर जगह अपने डीयू को यूज कर रहे हैं, है ना। तो डीयू के बिना क्वेश्चन पॉसिबल नहीं है। अगर आइसोमेरिज्म के क्वेश्चन को स्पीड के साथ, जेन्युइनिटी के साथ बनाना है तो वहां पर डीयू जरूरी है और डीयू अपने हर क्वेश्चन में कर रहे हैं। एक बात बताइए, C five S twelve DU कितना रहा हो? जीरो। डीयू का फॉर्मूला आप लोग जानते हो। तो अब एक बात, कार्बन कितना है? C plus one, that is five plus one minus hydrogen twelve divided by two, तो यहां पर सिक्स माइनस सिक्स, डीयू कितना रहेगा अपने पास? जीरो। अगर डीयू जीरो है तो ना तो रिंग है वहां पर, ना ही पाई बॉन्ड है। तो बेटा अगर इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो पांच कार्बन है, ये पांच कार्बन वाली स्ट्रक्चर बना ली। मैं बोला चलो कार्बन चेन को ब्रेक डाउन करते हैं और एक नया कंपाउंड बनाते हैं। कार्बन चेन को ब्रेक डाउन करते हैं और एक नया कंपाउंड बनाते हैं। कितने आइसोमर बने? तीन, और तीनों ही चेन आइसोमर्स है। फाइव कार्बन की चेन है फर्स्ट कंपाउंड में, सेकंड में फोर कार्बन की चेन है, थर्ड में थ्री कार्बन की चेन है। तो यहां पर कितने आइसोमर्स बनेंगे जो चेन आइसोमर्स है वो तीन है। और एक चीज और अच्छी बात इस क्वेश्चन में कि टोटल आइसोमर भी कितने हैं? तीन। चेन आइसोमर भी कितने हैं? तीन, ऑल आर सी आई। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 82, number of geometrical isomer for the molecule. इस आइसो, इस कंपाउंड के लिए जीआई कितने होंगे? इसको विदाउट फॉर्मूला भी आप कर सकते हो because this is a symmetrical formula. और सिमेट्रिकल फॉर्मूले की बात करूं तो यहां पर आप दो ओरिएंटेशन बता सकते हो कि सर यहां पर भी आपने सिस ड्रॉ किया और यहां पर भी आपने सिस ड्रॉ किया। बोले सर दूसरा आइसोमर कौन सा होगा? यहां पर भी ट्रांस रहेगा तो यहां पर भी क्या रहने वाला अपने पास? ट्रांस। अब मैं बोला इसका वाइस वर्सा, मतलब दूसरे टाइप का कंपाउंड बनाए, सिस एंड ट्रांस सिमेट्रिकल है तो ट्रांस इसको शो करने की जरूरत नहीं है, ये तीन ही आइसोमर अपने पास है वो रहने वाले हैं। तो यहां पर जो जियोमेट्रिकल आइसोमर है वो तीन रहेंगे, है ना। मूव करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, C two F C L B R I again मैंने बोला ना डीयू के बिना आप नहीं चल सकते आगे। तो आई थिंक सबने डीयू निकाला होगा कि सर डीयू वन रहेगा और डीयू वन है, कार्बन दो, दो कार्बन कंटेन कर रहा है तो रिंग तो आप बना नहीं सकते, है ना। It means you should have to make double bond only. तो अब एक बात बताइए, मैंने डबल बॉन्ड को ड्रॉ किया, मैं बोला फ्लोरीन को फिक्स रखते हैं, यहां बनाते हैं chlorine, bromine and iodine. I think ये सबने बनाया हो। मैं मूव किया नेक्स्ट ऑप्शन पर, मतलब नेक्स्ट आइसोमर पर। फ्लोरीन यहां पर है, मैंने बोला यहां पर इस बार ब्रोमीन रखते हैं, साथ में इसके आयोडीन रखते हैं और यहां पर क्लोरीन ड्रॉ करते हैं। ये दोनों आइसोमर अलग है, आई थिंक सब लोग समझ गए होंगे। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पे।
अब भाई मैंने सोचा कि एक नया ऑप्शन ट्राई करते हैं जिसमें नए ऑप्शंस हो, जैसे लाइक क्लोरीन ड्रॉ किया है ना, या फिर यहाँ पर अपन क्लोरीन के साथ आयोडीन, ट्रांस पर आयोडीन रख देते हैं, इधर क्लोरीन रख लेते हैं, ताकि आपके दिमाग में आए कि सर आपने ट्रांस पे चेंज किया है, फ्लोरीन के ट्रांस पे क्लोरीन, यहाँ पर ब्रोमीन, यहाँ पर आयोडीन, और आयोडीन के साथ क्लोरीन है वो एक नया पेयर है। इट मीन्स यहाँ पर अपन अपने पास क्या रहने वाला है, ब्रोमीन। तो बेटा ये तीन आइसोमर बने और इन्हीं की पोजीशन को आप चेंज कर कर ईजेड बना सकते हैं, और ईजेड बना सकते हैं तो ये भी कंपाउंड जीआई शो करेगा, ये भी जीआई शो करेगा, ये कंपाउंड भी जीआई शो करेगा। Each structural isomer have two stereo isomers. तो यहां पर टोटल आइसोमर्स की बात करें तो अपने पास कितने हो जाएंगे बेटा, छह आइसोमर हो जाएंगे। आई थिंक सब लोगों ने बना लिया होगा, एक अच्छे टाइप का क्वेश्चन था। अब है पेंट थ्री इन टू ओल, इसके टोटल स्टीरियो आइसोमर कितने होंगे। चलिए स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। पहली बात तो पांच कार्बन की चेन है, टू पर ओल है और थ्री पर इन भी है। क्या यहां पर डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में जीआई शो हो रही है? यस हो रही है, क्योंकि अलग अलग ग्रुप है। यहां पर भी अलग अलग ग्रुप है, जीआई शो हो रही है। अच्छा, this one is a chiral carbon, how? H है, OH है, ये सी एच थ्री है और ये बल्कियर ग्रुप है, तो कायरल कार्बन भी है। दो स्टीरियो, दो जगह स्टीरियो शो हो रही है। तो अपन इस यहां पर कितने आइसोमर बना सकते हैं? यहां पर कितने पॉसिबल है बेटा? दो, एक सिस और एक ट्रांस। यहां पर कितने पॉसिबल है? दो। कौन कौन सा? One is R, another is S. तो सिस के साथ आर का कॉम्बिनेशन लीजिए, सिस के साथ एस का कॉम्बिनेशन लीजिए, ट्रांस के साथ आर का कॉम्बिनेशन जाएगा और ट्रांस के साथ एस का कॉम्बिनेशन जाएगा, है ना। तो अपने यहां पर कितने आइसोमर पॉसिबल हो जाएंगे बेटा? Four isomers are feasible. Move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ये पूछ रहा है कि number of enantiomer and mesoform for the compound. ठीक है, आई थिंक सब लोगों ने ये जस्टिफाई कर लिया होगा, दिस इज द मीसोफॉर्म, मतलब this is the symmetrical compound. I want to say that this one is a symmetrical compound. Why? Because this chiral carbon have similar groups in both side, symmetrical है। और सिमेट्रिकल के लिए अपनों ने फॉर्मूला भी पढ़ा हुआ है, R one is equal to R two हो तो number of optical active isomers का फॉर्मूला होता है अपने पास A is equal to two का power n minus one minus two to the power n minus one by two. B is equal to होता है टू की power n minus one by two और C टोटल आइसोमर टू की पावर एन माइनस वन। देखो एक्स और वाई इंडिविजुअली तो पूछा नहीं गया, अपने से एक्स वाई इंडिविजुअली पूछता ना, तब तो अपने इस फॉर्मूले को ए बी को जस्टिफाई करते। अब सीधा टोटल आइसोमर्स निकालने और टोटल टोटल आइसोमर्स अपने सीधा भी निकाल सकते हैं। तो अपने टू की पावर एन माइनस वन वाले फॉर्मूले का हेल्प लेते हैं। कितने कायरल कार्बन है? One chiral carbon, two chiral carbon, three chiral carbon, four chiral carbon, five chiral carbon. Two to the power five minus one, it means two to the power four, this one is the sixteen answer, है ना। I think सबने बनाया भी होगा। सिक्सटीन यहां पर आंसर रहने वाला है अपना। और अगर इंडिविजुअली आप फाइंड आउट करना चाहते हो ए और बी को, तो इन फॉर्मूलों के हेल्प से निकाल सकते हो। कायरल कार्बन फाइव है ना। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ बेटा, move on to the next question. और इस नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें स्टीरियोजेनिक सेंटर पूछे हुए थे। एक आसान क्वेश्चन था बेटा। अगर इसकी बात करें तो यहाँ पर भी एक कायरल सेंटर है अपने पास, और ये भी एक कायरल सेंटर है, अलग अलग एटम है। और यहाँ पर अपने पास ये वाला कार्बन भी कायरल सेंटर शो कर रहा है। लेकिन अपनों ने क्लासरूम में एक क्वेश्चन बनाया हुआ है कि कैम्फर में रिजिड सिस्टम मिलता है, और रिजिड सिस्टम के अंदर अपने आरएस की दो प्रोबेबिलिटी नहीं बता सकते, है ना। तो वहां पर इधर से केवल एक मिरर इमेज मिलती है, तो ये पूरा एक स्टीरियोजेनिक सेंटर है। तो एक बात बताइए, टोटल स्टीरियोजेनिक सेंटर यहां पर कितने होंगे अपने पास? चार। Four will be the answer. हाँ डेफिनेटली एक अच्छा क्वेश्चन था, क्योंकि कारण क्या है, अपने जनरली कर देते हैं पांच, तो एक मिस्टेक होने के चांसेस रहते हैं। और यहाँ इधर आंसर रहने वाला है रिजिड सिस्टम के कारण चार। ओके, एटी सेवन, निम्नलिखित में से प्रकाशिक रूप से निष्क्रिय यौगिकों की संख्या है। मतलब ऑप्टिकली एक्टिव आइसो इनएक्टिव आइसोमर्स कौन से हैं? ऑप्टिकली इनएक्टिव मतलब लाइट को रोटेट ना करे, मतलब वहां पर सिमेट्री प्रेजेंट हो या किसी टाइप का आई थिंक इक्विलिब्रियम बन रहा हो, वो भी optically like racemic mixture optically inactive होते हैं, एक्सटर्नल कंपनसेशन होता है। तो बेटा अगर फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहां पर fast umbrella inversion, Walden inversion मिलता है, so it is the optically inactive compound, क्योंकि यहां पर फास्ट फ्लिपिंग मिलती है, अम्ब्रेला इन्वर्जन मिलता है, इसी कारण से ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है। बी पर सल्फर के पास लोन पेयर भी है, सो कायरलिटी बनी रहती है। यहां पर एलिन सिस्टम है, this one is horizontal and this one is vertical, so यहां पर भी प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है, तो ये भी क्या कंपाउंड है, ऑप्टिकली एक्टिव। तो ये बी और सी ऑप्टिकली एक्टिव है। इस कंपाउंड की बात करें, ये कायरल कार्बन है, ये कायरल कार्बन और डेफिनेटली वहां पर सिमेट्री नहीं होती, और सिमेट्री नहीं होती ये भी क्या ऑप्टिकली एक्टिव। तो ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड कितना रहने वाला है बेटा अपने पास यहाँ वन। ये भी सबने बनाया होगा आई थिंक। अच्छा क्वेश्चन था जिसमें पीओएस का भी यूज हो रहा है, सीओएस का भी यूज कर सकते थे आप, है ना। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब ये बोल रहा है calculate enantiomeric excess of mixture containing six gram of plus two butanol and four gram of minus two butanol. तो इनेंशियोमेरिक एक्सेस का फॉर्मूला सभी लोग जानते हो, सिक्स माइनस फोर, जो वेट है उसका डिफरेंस प्लस माइनस का डिफरेंस, उसका सम परसेंटेज निकालना था, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। ये इनेंशियोमेरिक एक्सेस का एक इजी फॉर्मूला आप लोग जानते हो। तो यहां पर अपने पास क्या रहने वाला बेटा, two by ten multiply hundred, it means twenty percent will be the answer. चलिए मूव करते हैं eighty nine number question. Butane two three diol के लिए कितने अपने पास ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स है? अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि बच्चे जल्दबाजी में ऐसे क्वेश्चन को गलत कर लेते हैं, है ना। और ऐसे क्वेश्चन हमने क्लासरूम में बहुत सारे प्रैक्टिस किए और अलग-अलग ग्रुप्स के साथ ट्राई किए हैं, है ना, अलग-अलग स्ट्रक्चर के साथ ट्राई किए हैं। तो क्लासरूम के सभी स्टूडेंट्स ने आई थिंक बेहतरीन तरीके से ये क्वेश्चन बनाया होगा आसानी से। और अगर अपने बात करें स्टीरियो आइसोमर्स बताने, ओनली ऑप्टिकली एक्टिव और ब्यूटेन टू थ्री डाइओल। तो बेटा ब्यूटेन टू थ्री डाइओल है तो C S three, C S three, और यहां पर अपन ग्रुप लगा देते हैं, this one is H, this one is O H, this one is H, this one is O H. ये कौन सा फॉर्म है? मीजो फॉर्म, ऑप्टिकली इनएक्टिव। तो वही टार्टरिक एसिड वाला केस जो अपने बहुत बार पढ़ते हैं। तो यहां पर इधर दो ओरिएंटेशन पॉसिबल है, one is R R, another is S S. दो कॉम्बिनेशन पॉसिबल है जो ऑप्टिकली एक्टिव है। अगर टोटल स्टीरियो आइसोमर बोलता ना, थ्री will be the answer, लेकिन कितने पूछे ऑप्टिकली एक्टिव आइस, ऑप्टिकली एक्टिव ही पूछा है, टोटल आइसोमर नहीं पूछा, टोटल स्टीरियो आइसोमर नहीं पूछा, ऑप्टिकली एक्टिव बताने थे। तो एक कॉम्बिनेशन तो अपने पास ये रहने वाला है, एक कॉम्बिनेशन यही रहने वाला है, आंसर विल बी टू। मूव करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। This is the last question of mid session test series और uh, एक बेहतरीन क्वेश्चन, इसको बेहतरीन क्वेश्चन मैं इसलिए बोल रहा हूं बेटा, इसमें रिएक्शन का भी कंसेप्ट मैंने अप्लाई करवाया है ना। तो यहां पर देखिए, अगर यहां पर रिएक्शन का कंसेप्ट है तो इट मींस हम लोग आपको दो चीजें सिखाने वाले हैं। देखो CLC में लर्निंग की बहुत अच्छी जिद है, जितने भी सीएलसीएन है वो एक जिद के साथ बैठते हैं कि हम करेंगे और वो करके जाते हैं। यही काम अपन लोगों को करना है और बेहतरीन तरीके से करना है, कोई भी स्ट्रेस नहीं लेना और स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट में मस्ती के साथ अच्छे वाला रैंक, अच्छे वाला सिलेक्शन, अच्छे वाला कॉलेज, अच्छी वाली सक्सेस के साथ, अच्छे वाले लोगों के साथ और माँ बाप के आशीर्वाद से, गुरुओं के आशीर्वाद से करना है, है ना। तो बात करते हैं इस क्वेश्चन पे, मूव करते हैं बेटा। The number of possible enantiomeric pairs that can be produced during monochlorination of two methyl butane. चलो ड्रॉ करते हैं टू मिथाइल ब्यूटेन।
मैं इसको ओपन करके बना रहा हूं ताकि सब लोग इसको अच्छे से अप्रोच कर पाए। पहली बात मोनोक्लोरिनेशन। बेटा अगर यहां पर अपने क्लोरीन को ऐड करते हैं, हाइड्रोजन को रिप्लेस करते हैं, तो there is no chiral carbon in this molecule. It means enantiomer की तो पॉसिबिलिटी नहीं है। इन्होंने बोला इनेंशियोमेरिक पेयर बताओ, वो तब होता है जब कंपाउंड कायरल हो, यहां पर कायरलिटी प्रोड्यूस नहीं होगी। चलिए सेकंड जगह ट्राई करते हैं। मैंने इस साइड पर क्लोरीन को ट्राई किया, this will be the chiral carbon if hydrogen is replaced by chlorine, और यहां पर दो ओरिएंटेशन क्रिएट हो सकते हैं, one is R another is S. ठीक है, अगर अपने बात करें तो यहां पर आर एस का पेयर बन गया, तो means that is the enantiomeric pair. और एनेंशियोमेरिक पेयर पूछा तो मतलब एक पेयर तो यहां से बनेगा हंड्रेड परसेंट। चलिए ठीक है, मैं बोला चलो इधर क्लोरिनेशन करते हैं इस हाइड्रोजन को रिप्लेस करके, कायरल कार्बन नहीं रहेगा, काहे का इनेंशियोमेरिक पेयर। चलिए ये और ये दो साइड सिमिलर है, यहां पर अगर आप Cl कनेक्ट करते हैं तो this carbon will be chiral. एक साइड पर आपको Cl अप्रोच करना है, तो this chiral, this carbon is chiral, और कायरल है तो यहां पर मैं पोजीशन चेंज कर सकता हूं, इधर Cl लगाऊं तो हो सकता है R बने और इधर Cl लगाऊं तो S बने, तो it means this will be the enantiomeric pair. और अगर ये इनेंशियोमेरिक पेयर है तो यहां पर अपने पास एक इनेंशियोमेरिक पेयर और जनरेट हो गया, तो टोटल इनेंशियोमेरिक पेयर अपने पास यहां कितने रहने वाले हैं, दो। तो बेटा इनेंशियोमेरिक पेयर का एक बेहतरीन क्वेश्चन था विद कंसेप्ट ऑफ रिएक्शन। देखो पहली बात तो CLC में हम लोग पहले यही चीज सिखाते हैं। अब अपने पास टेन क्वेश्चन है, मान लो ये क्वेश्चन एज्यूम दैट कि ये क्वेश्चन आपको मैंने फर्स्टली एकदम इक्यासी नंबर पे दिया होता और आप उस पर टाइम वेस्ट कर रहे हैं, आपसे नहीं हो रहा, तो वो बेटा उस टाइम के लिए जस्टिफिकेशन नहीं है। आप कभी भी सिक्वेंशियल क्वेश्चन पर इतना भी मेंटेन मत होइए कि एक ही क्वेश्चन में टाइम वेस्ट कर दो। आपको दिख रहा है यार इजी क्वेश्चन है, उन पर अप्रोच करिए। हम बच्चों को भी क्लासरूम में यही बोलते हैं कि आप पेपर को जब भी देखें तो ये देखें कि क्वेश्चन आपकी एक नजर है ना वो जस्टिफाई कर देती है कि क्वेश्चन कैसा है। हालांकि ये भी आसान क्वेश्चन था लेकिन कंसेप्ट था, है ना, रिएक्शन का बेस कंसेप्ट था। इट मींस टाइम टेकिंग भी हो सकता था अगर तीन या चार सेंटर के साथ होता तो। ऐसे क्वेश्चन को लेफ्ट इट, हाँ, ये आसान क्वेश्चन था, डेफिनेटली आसान क्वेश्चन था, लेकिन रिएक्शन का एक कंसेप्ट इन्वॉल्व था। तो बेटा मेरे अकॉर्डिंग आप सभी लोगों ने पेपर को बहुत अच्छे से सोल्व किया है और मेरी एक ओपिनियन भी आप लोगों को, आप इस पेपर को रिपीट करिए अगर आपसे कोई क्वेश्चन बना है और अगर आपने सभी क्वेश्चन सही किए हैं, देयर इज नो रिक्वायरमेंट। और अगर आई थिंक मैंने, मेरे को जहां तक लगता है क्लासरूम के बच्चों ने बड़ा आलीशान पेपर किया होगा, क्योंकि CLC के बच्चों ने बहुत मेहनत की है, जबरदस्त मेहनत की है और हम एक अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस करने वाले हैं। तो बेटा ये आज का पेपर डिस्कशन यही अपने कंप्लीट करवाते हुए, है ना, मस्ती के साथ नेक्स्ट पेपर के लिए जुट जाते हैं और मुझे उम्मीद है नेक्स्ट पेपर इससे भी अच्छा करने वाले हो आप लोग। और मेहनत करिए, लगे रहिए और जय जय CLC, take care, bye bye, okay बेटा।